उड़ा देती है नींदें कुछ जिम्मेदारियां भी, रात में जागने वाला हर शख्स आशिक नहीं होता। नमस्कार, जय हिंद। मैं हूं आपका दोस्त KaviAadiGanesh। स्वागत करता हूं आप तमाम साथियों का। हिंदी साहित्य इतिहास की जो प्रश्नोत्तरी हमने प्रारंभ कर रखी है, आज वीडियो संख्या है ग्यारह। व्याख्यात्मक रूप से देख रहे हैं गत विभिन्न परीक्षाओं में आए हुए सवालों को और कुछ नए सवाल भी। वीडियो को आप लाइक कर दिया करें हमेशा, और सभी ग्रुप में सभी दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर किया करें ताकि वो भी जुड़कर लाभ ले सके। और पहली बार आप देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटे वाले निशान पर क्लिक कीजिए ताकि हर वीडियो की सूचना आपको मिलती रहे। टेलीग्राम चैनल भी आप ज्वाइन कर लें, KaviAadiGanesh हिंदी नाम से टेलीग्राम चैनल है जिस पर छः हज़ार आठ सौ से अधिक लोग हैं जो जुड़े हुए हैं। वहाँ पर भी मैं सवाल सूचना वगैरह डालता रहता हूँ। पहला सवाल है आज के इस वीडियो में, रचना और रचनाकार की दृष्टि से जो सुमेलित नहीं है, जो सुमेलित नहीं है वो बताना है। प्रबंध चिंतामणि विनयचंद्र सूरी, पाहुड़ दोहा राम सिंह, नेमिनाथ चरियु हरिभद्र सूरी, भविष्यत कहा धनपाल। तो बताइए कौन सा विकल्प है जो सुमेलित नहीं है? तो क्या हो जाएगा उत्तर? उत्तर हो जाएगा साहब यहाँ पर ए, प्रबंध चिंतामणि विनयचंद्र सूरी, ये यहाँ पर क्या है, असुमेलित है। तो प्रबंध चिंतामणि फिर किसकी है साहब? तो वो हो जाएगी, आप ध्यान में रखिएगा, मेरुतुंग की, मेरु मेरुतुंग की, या फिर कई जगह मेरुतुंगाचार्य भी मिलता है, यानी कि आचार्य मेरुतुंग। ठीक है, मेरुतुंग साहब की है क्या <coughs> प्रबंध चिंतामणि। बाकी पाहुड़ दोहा राम सिंह है ही, नेमिनाथ चरियु अपने हरिभद्र सूरी, भविष्यत कहा धनपाल साहब। और अब आप बोलोगे फिर विनय, एक विनयचंद्र सूरी की कौन सी है? तो विनयचंद्र सूरी साहब की है नेमिनाथ चौपई। विनयचंद्र सूरी की कौन सी है? मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, नेमिनाथ, नेमिनाथ चौपई। ठीक है, प्रबंध चिंतामणि मेरुतुंग की हो जाएगी और विनयचंद्र सूरी की हो जाएगी नेमिनाथ चौपई। बाकी पाहुड़ दोहा नेमिनाथ चरियु। अब देखिए नेमिनाथ चौपई तो है विनयचंद्र सूरी की और नेमिनाथ चरियु हरिभद्र। ठीक है, ये सारी की सारी चीज़ें आपके समझ में आ गई होगी। अगला देखिए साहब, अगला सवाल है जसहर चरित्र। जसहर चरित्र के लेखक कौन है? स्वयंभू, धनपाल, पुष्पदंत या फिर अब्दुल रहमान।
बताइए साहब, जसहर चरित्र के। तो क्या उत्तर हो जाएगा जसहर चरित्र के? कौन हो जाएंगे लेखक अपने? इसके लेखक हो जाएंगे पुष्पदंत। जसहर चरित्र के लेखक कौन हो जाएंगे? पुष्पदंत हो जाएंगे। इनकी अन्य कृतियां भी मिलती है, महापुराण, नय कुमार चरियु, पुष्पदंत की नय कुमार चरियु, महापुराण ये भी मिलती है। और हम बात करें तो स्वयंभू की कौन सी है? स्वयंभू की रचना में याद बता देता हूँ आपको, इस रचना का नाम सुना होगा, ये कई बार परीक्षा में पूछी गई है, पौम चरियु, ये किसकी है? स्वयंभू की है। धनपाल की आपने अभी पिछले सवाल में देखी थी, अपने भविष्य कहा है। और जो अब्दुल रहमान है ये इसकी है संदेश रासक, अब्दुल रहमान या फिर अब्दुल रहमान नाम मिलता है, क्या हो जाएगा? संदेश रासक। ठीक है। और पुष्पदंत की कौन सी हो जाएगी? ये जसहर चरित्र। ठीक है, जसहर। और नए कुमार चरियु किसकी है? वो भी पुष्प दंत की है साहब। अगला सवाल है, कैमास वध, कई बार पूछा गया ये सवाल, कैमास वध किस ग्रंथ की प्रमुख घटना है? बीसलदेव रासो, परमाल रासो, पृथ्वीराज रासो, खुमान रासो। आसान है ये तो। किसकी है कैमास वध? तो ये पृथ्वीराज रासो जो ग्रंथ है उसकी एक घटना है। ठीक है, वहीं हम बात करें बीसलदेव रासो, तो बीसलदेव रासो है, रचनाकार कौन है इसके? लगभग सभी को याद हो गया होगा ये तो, नरपति ना, जिनको याद नहीं याद कर, नरपति ना, बार बार सवालों के अंदर याद रहेंगे तो याद हो जाएंगे। नरपति नालय। बात करें खुमान रासो की, खुमान रासो की हम बात करें तो कौन हो जाएगा? दलपति विजय, दलपति विजय साहब। खुमान रासो के कौन हो जाएंगे? दलपति विजय साहब हो जाएंगे। और परमाल रासो के, परमाल रासो के कौन? जगनिक महोदय। परमाल रासो के कौन? जगनिक महोदय। और पृथ्वीराज रासो के आप सभी को पता ही है। ठीक, अगला सवाल, अभी तक भी लाइक शेयर नहीं किया तो ज़रूर कर दें आप। निम्नलिखित में से कौन सी रचना अपभ्रंश के प्रभाव से मुक्त हिंदी की रचना मानी जाती है? कौन सी रचना है जो अपभ्रंश के प्रभाव से मुक्त हिंदी की रचना मानी जाती है? राउलवेल, हमीर रासो, बिसलदेव रासो या फिर भरतेश्वर बाहुबली रास।
क्या हो जाएगा उत्तर? उत्तर हो जाएगा साहब यहाँ हमारा सी। बीसलदेव जो रासो है अपभ्रंश के प्रभाव से मुक्त हिंदी की रचना मानी जाती है बीसलदेव रासो। रचनाकार नरपति नाला है। समय की बात आए तो ध्यान में रखना बारह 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 सौ बारह में एक रचित किस प्रकार रचना है? श्रृंगारिक, ठीक है, श्रृंगारिक टाइप की रचना है। और हिंदी में जो बारह मासा का वर्णन है सर्वप्रथम बीसलदेव रासो में ही है जो मिलता है। ये सवाल भी कई बार है जो पूछा गया है, ध्यान में रखना आप। अगला सवाल, आला उदल, नाम सुना होगा बहुत बार आपने। आला उदल नामक वीर सरदारों की वीरतापूर्ण लड़ाइयों का वर्णन निम्नलिखित में से किस ग्रंथ में है? खुमाण रासो में, परमाल रासो, बीसलदेव <coughs> रासो या फिर पृथ्वीराज रासो। तो आला उदल, आला उदल की रचना का और अपने अभी मैंने बात की थी पहले, तो परमाल रासो जो है यानी कि बी विकल्प हो जाएगा। तो किस ग्रंथ में है? परमाल रासो में। और परमाल रासो के कौन रचनाकार बताया? जगनिक। इसके अंदर इनकी लड़ाइयों का है जो वर्णन देखने को मिलता है। वहीं हम बात करें तो जो ये परमाल रासो है तो आला उदल नामक जो वीर सरदार इनकी लड़ाइयों का वर्णन किया है जगनिक ने इसके अंदर। आला छंद में लिखे जाने के कारण इसका एक नाम क्या मिलता है? आला खंड में मिलता है। तो इसको किस नाम, किस छंद में लिखा है? आला या फिर आला छंद के अंदर लिखने की वजह से इसका एक नाम क्या मिलता है? आला खंड भी मिलता है, आला खंड भी मिलता है। ये सवाल भी ये नाम देकर भी कई बार पूछा गया है, आला खंड भी मिलता है। और इस छंद को वीर छंद भी कहते हैं। जो आला छंद है इसको और किस नाम से जाना जाता है? इसको साहब अपने वीर छंद के नाम से भी जाना जाता है। आला छंद को वीर छंद भी कहते हैं। और ये छंद जो है इकतीस मात्राओं का छंद कहा जाता है। इकतीस मात्राओं का छंद है जो
इंडिपेंडेंट तो वो मेन ये
कहा जाता है इसको, इकतीस मात्राओं का छंद। या यूं कहें युद्ध भूमि में जोश बढ़ाने के लिए इस, इस प्रकार के छंदों का जो प्रयोग किया जाता था। आलाखंड जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट बात बताने जा रहा हूं मैं, यहाँ पर नोट कर लीजिएगा। ये आलाखंड जो है इसको सर्वप्रथम, सबसे पहले,
What I happen D I और इतनी जल्दी से लगा इसे।
सर्वप्रथम आलाखंड को, सर्वप्रथम आलाखंड को, और ये सवाल कई बार पूछा गया है अठारह सौ पैंसठ के अंदर।
क्लोज तो
सबसे पहले अठारह सौ पैंसठ में फर्रुखाबाद के जिला जिलाधीश थे उस समय के चार्ल्स इलियट, क्या नाम था?
को ना How are you going? What has happened?
Charles
ये तो गलत लगा इसका।
ट्यूशन वाले तो लगाई नहीं।
इलियट। तो सर्वप्रथम अठारह सौ पैंसठ में चार्ल्स इलियट नाम के एक शख्स रहे हैं जो फर्रुखाबाद के तत्कालीन जिलाधीश थे, इन्होंने प्रकाशित करवाया था आल्हखंड को। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट बनता है, इसलिए इस चीज़ को ज़रूर आप ध्यान में रखिएगा। अब एक सवाल मैं पूछ लेता हूँ आपसे, सवाल फिर आप बता दो मुझे, बिल्कुल <coughs> आसान सा है। जो संदेश रासक है, संदेश रासक मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, संदेश रासक किस प्रकार का काव्य है? संदेश रासक
और दिसंबर में लगाएँगे तो भी एक महीना हो गया।
किस प्रकार का काव्य है? किस प्रकार का काव्य है? कमेंट करके इसका उत्तर जरूर आप दीजिए, किस प्रकार का काव्य। अब संदेश रासक अब्दुल रहमान है ही रचनाकार, तो ये प्रबंध काव्य है, खंड काव्य है <coughs> या महाकाव्य या फिर मुक्तक काव्य है? तो संदेश रासक किस प्रकार का काव्य है, इस सवाल का उत्तर आपको कमेंट करके जो बताना है। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए अभी तक, सभी दोस्तों के साथ सभी ग्रुप के अंदर शेयर कर दीजिए। पहली बार देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन क्लिक कर लीजिए। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको, KaviAadiGanesh हिंदी नाम से, जिस पर 6800 से अधिक लोग जुड़े हैं। उस चैनल को आप ज्वाइन है जो कीजिए। और पढ़ाई को लेकर आप अगर डिमोटिव रहते हैं तो मेरा दूसरा यूट्यूब चैनल है Aadi Ki Aawaz नाम से, इसके ऊपर मैं मोटिवेशनल वीडियो डालता रहता हूँ। Aadi Ki Aawaz नाम से दूसरा यूट्यूब चैनल है, इस पर मोटिवेशनल वीडियो डालता रहता हूँ, तो इस पर जाकर आप वीडियोस देखिए, यकीनन आपको फ़ायदा होगा। जय हिंद, फिर मिलता हूँ।